हेलो दोस्तों, once again I am very welcome back to the new video and in this video I am going to clarify a most asked question और यहाँ पर मैं यह भी कह सकता हूँ कि बहुत confusion करने वाला सवाल अब यहाँ पर मैंने बोला कि Marksit है वो स्कूल डिस्रिब्यूट करेगा और गुजरात बोर्ड उसको देगा तो यहाँ पर student ने क्या समझ लेया कि गुजरात बोर्ड की और से Marksit डिकलेर होगी तो दीखें दोस्तों, सबसे पहले तो यहाँ पर Marksit है वो सिर्फ आपकी स्कूल ही प्रोइड कर सकती है और कोई यहाँ पर आपकी Marksit प्रोइड नहीं करेगा तो फिर यहाँ पर अगर किसी भी यहाँ पर result related doubt है तो फिर यहाँ पर आपको स्कूल को ही पूछना होगा यहाँ पर गुजरात बोर्ड आपको कुछ भी help नहीं कर सकता है तो फिर आपको Marksit के जो भी questions है वो आप आप यह respective school है वहाँ पर help line number है या फिर school पर visit भी करके आप यहाँ पर आपकी Marksit के बारे में पूछ सकते हो पर यहाँ पर as of now तो मैं यहाँ पर एक चीज़ बता दो तो देखे आज result declare हुआ है और आज ही के देन यहाँ पर Marksit नहीं आएगी it will take at least one week of time क्योंकि यहाँ पर गुजरात बोट से हर एक school को यहाँ पर Marksit declare की जाएगी और उसके बाद यहाँ पर Marksit है वो distribute करेगा school तो फिर यहाँ पर एक week जितना तो time लेके ही चलिए और उसके बाद यहाँ पर आप अपनी Marksit नहीं आती है तो फिर यहाँ पर आप school पर respective school को यहाँ पर contact करके आप पूछ सकते हो की बाई कब यहाँ पर Marksit declare होगी ठीक है so yeah that's it for today's video thank you very much if you have any doubts then ask me in the comment section